What's up? सो भाई तू है कहाँ, ये गाना मुझे हर बंदे ने हर जगह मैसेज करके बोल रखा है कि इसको कवर करो। स्पेशली लाजवाब 2 जब मैंने मिस्टर तैमूर बेग का कवर करा तो सबने कहा कि भैया ये गाना कवर करो यार, ये बहुत प्यारा गाना है। उड़ान का म्यूजिक, उड़ान ही है ना नाम, उड़ान लिखा है, मुझे नहीं पता, मैं उड़ान बोलता हूँ। तो उड़ान का म्यूजिक मैंने लॉन्ग टाइम नोसी में सुना था, मुझे बहुत पसंद आया था। बाकी मुझे कोई आइडिया नहीं है इसमें कितने लोग हैं, क्या है, क्या बैंड है। ठीक है चलो बाकी सारी बातें बाद में, फिलहाल सुनते हैं तू है कहाँ। तो बड़ा हेडफोन जरा प्रकट हो जाओ। Oh yes, so 3 2 1 here we go. Long time no see का भी म्यूजिक बहुत प्यारा था, इसका भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। ओके तू है कहाँ, रैफे, उसामा, अहद, क्या ये तीनों मिलके उड़ान बनते हैं? क्योंकि मैंने इनका इंस्टाग्राम पेज देख रखा है तो शक्लें तो नहीं दिखा सकते ये लोग, शायद पीछे से मैंने देखा है, तो यही तीनों है नहीं मुझे बता देना भाई। तू है कहाँ, हो गया।
कि जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, यानी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में मिल गया सब खाक ही में।
कुछ आवाज़ें ऐसी होती है ना जिनको सुनते ही आप वो ऐसा लगता है कानों में घुलने लगी हैं, ये काफ़ी कुछ वैसी आवाज़ है, बिल्कुल कानों में घुलने वाली आवाज़। आराम आराम से सुनेंगे, पूरे गाने को एंजॉय करेंगे भाई, ठीक है। सो जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, लाइन ही कितनी प्यारी, पहली लाइन गाने की।
कि जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, यानी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में मिल गया सब खाक ही में।
ये
छू कर आया मंजिलें तो तन्हा था मैं वापसी में।
I am sorry भैंस की तरह आवाज निकालने के लिए, है ना, <laughs> लेकिन भाई साहब क्या लाइन थी ये, क्या लाइन थी, है ना। क्यों और फिर मजाक ही में मिल गया खाकी में, ठीक है। रुक जाओ जरा, पूरी लाइन है सुनो भाई, बहुत प्यारी लिखी है। आराम आराम से जाएंगे यार, एंजॉय करो यार, पूरा यार माहौल बनाओ।
कि जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, यानी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में मिल गया सब खाक ही
आगे बढ़ गया था आशिकी में, जिंदगी में गया था खाकी में, गया सब खाके भी है, ठीक है। जब मैं हद से आगे प्यार में बढ़ गया तो इसका मतलब है कि मैं अपनी जिंदगी को मजाक में ले रहा हूँ, और वो मजाक में मेरी जिंदगी कब खाक बन गई, और उसकी अगली लाइन सुनना।
में। छू कर आया मंजिलें तो तन्हा था मैं
तो मैं वापसी में, जिस चीज के लिए, जिस प्यार के लिए मैं इतनी जद्दोजहद कर रहा था, मैंने अपनी जिंदगी खाक कर दी थी। जब मैं मंजिल को छू के आया तो तन्हा था मैं वापसी में, मेरे साथ वो था ही नहीं जिसके लिए मैं इतनी मेहनत कर। बहुत प्यारा भाई, भाई स्टार्टिंग की 4 लाइनों में दिल जीत लिया जिसने भी लिखा है। लड़कों मुझे इस बैंड के बारे में बता दो भाई।
वापसी में। जैसे फूल तोड़े होंगे तुमने झोली भर के, मैं वो फूल जो कि रह गया था शाख ही में। जैसे ख्वाब ही में ख्वाब गाहे आँख ही में, पल से पल में क्या हुआ तुम रह गए बस याद ही में।
ओ ये क्या उम्र है तुम्हारी? ये जो भी इंसान है, ये रैप है, उसामा अहद है, मुझे नहीं पता, ये इतनी कम उम्र में इतनी संजीदा प्यार की बातें कैसे हो रही हैं? पहले मुझे खाली ये बताओ, है ना, लाइक कि किस उम्र से शुरू कर दिया था भाई तुमने ये खेल है?
फक भाई, लाइनें सुनो यार एक बार, ठीक है।
होंगे तुमने झोली भर के,
जैसे फूल तोड़े होंगे तुमने झोली भर के, ये झोली भर के तुमने फूल तोड़े हैं, ठीक है।
मैं वो फूल जो के रह गया था शाख
गया था, ठीक है। उस फूल का सोचो, मैं तुम्हारे लिए टूटने के भी इंसान लिए भी तैयार हूँ, है ना। मैं कुछ दिनों के लिए तुम्हारे साथ रहूंगा, फिर मुरझा जाऊंगा, लेकिन तुमने तो मुझे तोड़ा भी नहीं, तुमने सबको वो कर दिया, लेकिन मेरा तो वो नंबर भी नहीं आया। भाई साहब ये क्या इमोशन है भाई, ये कौन सी उम्र में तुम ये कर रहे थे मुझे ये बताओ। वेप लेके तुम हाथ में खड़े हो, हैं?
ही में, जैसे ख्वाब ही में ख्वाब गाहे आँख ही में, पल से पल में क्या हुआ तुम रह गए बस याद ही
गए बस याद ही में, ठीक है। पल से पल में क्या हो गया, अभी तो तुम मेरे यहाँ थे, अभी एकदम से मेरे याद में हो। ओफ ओफ ओफ,
में। एक सवाल मचलता है मेरे दिल में कभी, तुझे मैं भूल जाऊं या तुझे मैं याद करूं, तुझी को सोच के लिखता हूं जो भी लिखता हूं, अब लिख रहा हूं तो फिर क्यों ना एक सवाल करूं।
सही बात, सही बात है, सही बात है। पहले तो वो लाइन ही इतनी प्यारी थी कि एक सोच पे रहता हूँ कि मैं तुझे भूल जाऊं या तुझे याद करूं, ठीक है। यार ये कितना अच्छा एक्सप्रेस कैसे कर रहे हैं ये लड़के, कौन इनकी शायरियां लिख रहा है, ये क्या पढ़ रहे हैं, ये क्या हो रहा है। खाली इनकी बात नहीं कर रहा हूं, आजकल सीन में भाई लाजवाब 2 मैंने सुना एक दो दिन पहले, रो रहा था मैं वो गाना सुन के कैमरा पे। अब ये और नए आ गए यार, कहां से आ रहा है ये थॉट, ठीक है।
मैं इस सवाल से
ओके ओके, अब एक सवाल करेगा भाई ने कहा कि जब तुम्हारी याद में लिख रहा हूं तो एक सवाल भी कर देता हूं,
जो भी लिखता हूँ, अब लिख रहा हूँ तो फिर क्यों ना एक सवाल करूँ।
सवाल करूं
मैं इस सवाल से गम को बदल दूँ खुशियों में, पर इन बेजान सी खुशियों से क्या कमाल करूँ। पर अब सवाल भी कमाल, तू संभाल ले फिलहाल ये सवाल बिचा जाल, क्या मैं चाल चलूँ, चाल चल तू अपनी मैं तुझे पहचान लूंगा, मैं अपनी मैं क्या मैं चाल चलूं, चाल चल तू अपनी मैं तुझे पहचान लूंगा, मैं अपनी महफिलों में सिर्फ तेरा ही नाम लूंगा।
देखो यार, मैं तुझे पहचान लूंगा, नाम लूंगा।
तुझे पसंद है धीमा लहजा और बस खामोशियां, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा।
क्या से लिख रहे हो, क्या है ये लोग। उफ उफ, ये सुन के भी अगर कोई लड़की तुम्हारे पास ना आए, उस लड़की के पीछे कभी ना जाना, समझ जाओ। जब लड़का ये बता रहा है कि मैं ये तक करने के लिए तुम्हारे लिए तैयार हूं, मैं चांद तारे तो नहीं तोड़ के लाऊंगा, लेकिन अगर तुम्हें धीमा लहजा पसंद है तो मैं अपनी सांस तक रोक लूंगा, ठीक है। अगर ये सुन के भी कोई लड़की तुमसे बात ना करे, प्लीज उस लड़की के पीछे कभी ना जाना, अपनी जिंदगी ना बर्बाद करना भाई। एक्सपीरियंस आदमी बता रहा है तुम्हें, हर तरफ से जूते लात <laughs> इमोशनली पड़े हैं। रियल लाइफ में तो किसी की औकात नहीं हुई, लेकिन हाँ इमोशनली बहुत खाया हूं मैं इधर उधर से, सो समझ जाओ भाई। लेकिन बहुत तगड़ा लिखा है भाई,
है धीमा लहजा और बस खामोशियां, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा।
कि सांसें थाम मिलूंगा। वाह
क्या तेरे सारे आंसू मेरे हो सकते हैं, ऐसा है तो तेरे खातिर हम भी रो सकते हैं। मेरे खातिर मेरे रोने पर अब तुम बस हंस देना एक बार, तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब कुछ खो सकते हैं।
यार भाई, भाई मेरा हेडफोन टूट जाएगा।
ये रफ्तार का वीडियो भी नहीं है कि मैं बोल दूं मैंने तुम्हारे लिए हेडफोन तोड़ दिया मुझे दे दो। क्या लिख रहे हैं ये लोग भाई, एक एक लाइन को रोक के मैं 5-5 मिनट का डिस्कशन कर सकता हूं, ऐसी लिखावट चल रही है यहां पे। उफ उफ,
खामोशियां मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा। क्या तेरे सारे आंसू मेरे हो सकते हैं? ऐसा है तो तेरे खातिर हम भी रो सकते हैं।
तो तेरे खातिर हम भी रो सकते
मेरे खातिर मेरे रोने पर अब तुम बस हंस
पे बस तुम हंस देना, ठीक है, तेरे खातिर मेरे रोने पे बस तू हंस देना,
देना एक बार। तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब
पीछे हम सब कुछ खो सकते हैं, ठीक है। इतना घुमा के लाइन लिखी है, क्या पिरोया है भाई यहाँ पे इमोशंस को यार। उफ उफ उफ,
कुछ खो सकते हैं। क्या मेरी मोहब्बतों का कोई हिसाब नहीं है? क्यों तेरी आंखों में मेरे लिए कोई ख्वाब नहीं है?
क्या बनी है,
तुझे क्या ही करूं गम
क्या मेरी मोहब्बत का कोई हिसाब नहीं है? क्या हो रहा है? मैं नहीं क्या क्या रिएक्ट करूं मैं? ओवरवेलमिंग लिख रहा है भाई आदमी, जो भी लिख रहा है। ऊपर से आवाज इतनी भी आ रही है, ऊपर से म्यूजिक इतनी भी आ रही है। भैया Uraan, I am your new fan, अभी और तुम्हारे गाने सुनूंगा मैं, बट क्या कर दिया ये तुम लोगों ने यार। क्या मेरी मोहब्बत का कोई हिसाब नहीं है? मुझे तो ये लाइन सुन के मेरी क्या ही बोलूं यार मैं, मतलब जो लड़का बर्बाद हुआ होता है ना मोहब्बत पे, वो इस लाइन का मतलब समझेगा खाली, सबके लिए नहीं है ब्रो ये। Fuck boys fuck off from here, तुम लोग के लिए चैनल नहीं है, गाना नहीं है, ठीक है। क्या मेरी मोहब्बत का कोई हिसाब नहीं है? इतना कुछ हो चुका है, इतना कुछ मैं कर चुका हूं, किसी का कुछ हिसाब नहीं है,
बार। तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब कुछ खो सकते हैं। क्या मेरी मोहब्बतों का कोई हिसाब नहीं है?
हिसाब नहीं है,
क्यों तेरी आंखों में मेरे लिए कोई ख्वाब नहीं है?
ये कोई ख्वाब नहीं है,
तुझे क्या ही करूं गमज़दा अब जाने दे, कि तेरे पास मेरे प्यार का जवाब नहीं है।
जवाब नहीं है।
कितनी मुद्दतें हुई हैं तुमने ख़त क्यों नहीं भेजा? गा लेता हूँ तेरे लिए मौसीकी नहीं है पेशा।
<laughs> पता है मेरी जिंदगी में सबसे अच्छी चीज़ क्या हुई है? जो मैं सोचता था कि काश ऐसा होता, और अच्छा हुआ कि ऐसा कभी नहीं हुआ। अच्छा हुआ कि मैं लिखता नहीं हूँ, अच्छा हुआ कि मैं शायर नहीं हूँ, मैं ख़त्म हो जाता भाई, बर्बाद हो जाता अपने ब्रेकअप के बाद, ठीक है। अगर मैं ऐसा लिख रहा होता ना तो मेरे पास तो लिखने को ऐसी ऐसी बातें होती कि मैं तो ना पढ़ना चाहता कभी ज़िंदगी में, कोई और पढ़ लेता तो भाई वो उसका वो उड़ जाता, भरोसा मोहब्बत से उड़ जाता। क्या लाइन लिखी है भाई यहाँ पे,
हुई है तुमने ख़त क्यों नहीं भेजा? गा लेता हूँ तेरे लिए मौसीकी नहीं
तेरी आज मौसीकी नहीं है पेशा, तेरे लिए गा रहा हूँ, हर जगह जो गा रहा हूँ तेरे लिए गा रहा हूँ, ये ना समझिए मेरा पेशा है, तेरे लिए गा रहा हूँ
है पेशा। आने की खबर ही नहीं तेरे अब क्या मौसमों से पूछूं तेरे आने का अंदेशा।
पेशा।
आंखों में आंसू नहीं है, कहाँ है तू कहाँ तू नहीं है। दिल को ये अब जानना ही नहीं, बस तुम चले आओ।
तू है कहाँ,
ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता
ख्वाबों के इस शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता। पूरे शहर में ख्वाब ही ख्वाब है, लेकिन तू नहीं है वहां पे। सारे ख्वाब पूरे हो रहे हैं वहां पे, लेकिन तू नहीं आ रही है वहां पे।
ढूंढता। अरसा हुआ तुझको देखा नहीं, तू ना जाने कहाँ छुप गया छुप गया। आओ फिर से हम चलें, थाम लो ये हाथ।
क्या प्यारी आवाज है, क्या मिक्सिंग मास्टरिंग करी भाई इन लोगों ने। ऑडियो इतना खूबसूरत आ रहा है ना, उफ, दिल जीत लिया भाई इन लोगों ने, दिल जीत लिया इन लड़कों ने यार। माँ कसम भाई, माँ कसम यार, इस उम्र में ये लोग ये म्यूजिक बना रहे हैं तो आगे जाके भाई ये लोग छाएंगे। एक मैं खाऊंगा सीन नहीं बोलता, खाऊंगा वो तो बहुत ही नेगेटिव वर्ड होते हैं, हर जगह इनके गाने बजने वाले भाई जिस लेवल के हैं। I hope बस ये इतनी कम एज में सक्सेस मिलती है ना, सर पे बहुत जल्दी चढ़ती, बस ये चढ़े ना, ये डाउन टू अर्थ हम्बली बस अपने पैशन के लिए म्यूजिक करते रहे भाई, पूरे सीन में यही बज रहे होंगे। ये गाना जो इन लोगों ने बना दिया है भाई, कमाल भाई।
आओ फिर से हम चलें, थाम लो ये हाथ, कर दो कम ये फासले।
ले
ना पता हो मंजिलों का ना हो रास्ते, तू हो मैं हूँ बैठे दोनों फिर हम तारों के तले।
तारों के तले
ना सुबह हो फिर ना ही दिन ढले, कुछ ना कह सकें कुछ ना सुन सकें,
हाँ सुन सके, सही है। जब एक दूसरे के साथ हो तो कुछ हो ही नहीं पाता ना, ना दिन का पता चल रहा है, ना रात का, ना कह पा रहे हैं ना सुन पा रहे हैं, बस एक अलग सी कश्मकश ऐसा रिलेशन है, बस वही होए तुम आ जाओ अगर, उफ
बातें सारी वो दिल में ही रहे। तुमको क्या पता है क्या हो तुम मेरे लिए, क्या कशा हो तुम, कहानियों की परियों की तरह हो तुम, मुझ में आ सके ना कोई इस तरह हो तुम।
हो तुम, उफ उफ उफ। इनकी इनोसेंस मुझे इमोशनल बना देगी, कहानियों की परियों की तरह, ठीक है ठीक है, कहानी की परियां। जब लड़का तुम्हें ये कहते हैं ना, लड़का खाली अपने एक मीम टेम्पलेट देखा है ना, लड़का खाली अपनी मनपसंद की लड़की को ही कहानियों की परी बोल सकता है, ठीक है। इतना इनोसेंट गाना और इतना वेल रिटन गाना भाई साहब, ये अगर कोई बड़ा लेबल रिलीज करता ना भाई, 50-60 मिलियन व्यूज कहीं नहीं गए थे भाई इन लोगों के।
तुमको क्या पता है क्या हो तुम मेरे लिए, क्या कशा हो तुम, कहानियों की परियों की तरह हो तुम, मुझ में आ सके ना कोई इस तरह हो तुम, हो यकीन तुम मेरा या फिर गुमा हो तुम, आशियां हो तुम, मैं भटका सा मुसाफिर और मकां हो तुम,
मेरे लिए कहानी की परियों की तरह हो तुम, वाह हो तुम, वाह हो तुम, ये मैं भटका सा मुसाफिर और मकान हो तुम, वाह।
मेरी मंजिलों का एक ही रास्ता हो तुम, ढूंढता है दिल तुझे बता कहाँ हो तुम।
हो जहाँ कहीं भी आओ पास ताकि आंसू मेरे थम सकें।
भाई तुम लोगों ने, मैं तुम्हें एक और चीज़ बताता हूँ भाई, देखो मैं बहुत इंटरनेशनल म्यूजिक सुनता हूँ, ठीक है। मैं एक टाइम पे प्रोडक्शन की बड़ी कोशिश करता था जीवन में। जो इस गाने को इन लोगों ने प्रोड्यूस कराया ना, मैं इस गाने के प्रोडक्शन को इंटरनेशनल लेवल से मिला सकता हूँ, ठीक है। तुम जो लोग बाहर का संगीत नहीं सुनते हैं और जो लोग lo-fi, leave the word lo-fi bro, है ना, इलेक्ट्रॉनिक है ना, कॉम्पोजिशंस जो लोग नहीं सुनते दुनिया भर के, वो नहीं समझ पाएंगे। But they have designed this song so beautifully. जो पीछे जो कुछ भी सैंपल बज रहा है ना भाई, इतना बढ़िया फिलर, इतने बढ़िया इमोशंस, मतलब मैं इतना अच्छा म्यूजिक भी इतना सही प्रोड्यूस करा है ना भाई इस गाने का कि वो इस गाने को नेक्स्ट लेवल पे लेके जा रहा है। बहुत ब्यूटीफुल, बहुत खूबसूरत गाना भाई, मजा ही आ गया यार मेरे को सुन के, माँ कसम भाई। Like I am so excited and thrilled to see कि ये लोग कितने यंग हैं और ये लोग क्या कर रहे हैं यार। उफ,
हो जहाँ कहीं भी आओ पास ताकि आंसू मेरे थम सकें। याद आ रहे हो तुम मुझे अब हर लम्हे, ऐसी जिंदगी का क्या जो तुम जिंदगी में हो के मेरी जिंदगी ना बन सके।
ओ ऐसी जिंदगी का क्या जो तुम मेरी जिंदगी में होके भी मेरी जिंदगी ना बन सके। <laughs> इन्होंने सारी वाली बातें कर दी हैं। जब पहला प्यार होता है ना और जब दिल टूटता है तो जितने भी ख्याल आ रहे होते हैं, ठीक है, वो सारे ख्याल यहाँ पे लिख दिए गए हैं और ऐसे लिखे गए हैं जैसे कोई मैच्योर आदमी लिख रहा हो, मैच्योर शायर लिख रहा हो, ठीक है, मैच्योर फिलोसोफर लिख रहा हो। बहुत बढ़िया भाई।
ऐसी जिंदगी का क्या जो तुम जिंदगी में हो के मेरी जिंदगी ना बन सके।
ठीक है, क्या क्या तुम जिंदगी में रह के मेरी जिंदगी ना बन सके।
सोचता रहूं या भूल जाऊं अब तुम्हें, तुम मिल ही ना सकोगे तो फिर कैसे चाहूं अब तुम्हें। तेरे सारे ख्वाब पल में जोड़ देंगे, जिसमें तू ही ना बसेगा फिर वो दिल ही तोड़ देंगे, छोड़ देंगे वो
उफ उफ उफ, जिसमें तू ही ना बसेगा फिर वो दिल ही तोड़ देंगे यार। उफ,
ख्वाब पल में जोड़ देंगे, जिसमें तू ही ना बसेगा फिर वो दिल ही तोड़ देंगे, छोड़ देंगे वो शहर कि जिसमें तुम ना होगे, टूट जाएंगे मकान वो सारे हसरतों के गुजरे पल जो साथ तेरे, वो पल हैं बस सुकून के। मिल लो अब तुम इस तरह से कि फिर नहीं मिलोगे।
मिल लो इस तरह की फिर नहीं मिलोगे। समझ जाओ, जब कोई किसी से आखिरी बार मिल रहा होता है तो कैसे मिलेगा, एक बार मुझसे वैसे मिल जाओ बस।
तू ही था साथ मिलो अब तुम इस तरह से कि फिर नहीं मिलोगे। तू ही था साथ में मेरे, कैसे मैं जीऊंगा अकेले। तारे गिन गिन के हो गई है सुबह। तू है कहाँ ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता,
भाई मैं इतना हैप्पी हूँ टू सी कि आज के ज़माने में भी ऐसा म्यूजिक बना रहे हैं लोग। और भी आर्टिस्ट हैं, definitely I know about them, but इन लोगों की वजह से मेरा आज के म्यूजिक सीन के ऊपर जो है ना भरोसा बहुत बढ़ गया है। कहीं ना कहीं मेरे को लग रहा था कि भाई जनता जो है ना बहुत घटिया म्यूजिक के ट्रैप में फंसती चली जा रही है, even in hip hop also, है ना, बहुत क्लियरली बोल रहा हूँ ये बात। बट ऐसे आर्टिस्ट की वजह से, ऐसे ऐसे म्यूजिशियंस की वजह से मेरा भरोसा है भाई कि नहीं नहीं, अच्छा म्यूजिक कहीं नहीं जा रहा है अभी, अच्छा म्यूजिक रहेगा। हर कुछ साल में कुछ नए आर्टिस्ट आएंगे, टैलेंटेड आर्टिस्ट आएंगे जो घटिया म्यूजिक को बिल्कुल गायब कर देंगे सीन से। ओ भाई क्या हो यार तुम लोग, भाई क्या हो यार तुम लोग, कसम से यार
ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता ढूंढता अरसा हुआ, तुझको देखा नहीं, तू ना जाने कहाँ छुप गया छुप गया।
बहुत प्यारा यार, क्या हो यार तुम लोग, मैं क्या ही बोलूं इन लोगों के लिए यार, क्या करके चले गए यार ये लोग, मेरे जैसे एक आदमी को हिला हिला के चले गए ये लोग। ऐसा म्यूजिक बजा बजा दिया लोगों ने कि एक grown up man like me would feel like a vulnerable lover 18 years old, 16 साल का लड़के जैसा महसूस करा दिया अपने म्यूजिक से इन लोगों ने मेरे को। कसम से यार ये सब गाने सुन के ना मुझे उस इंसान की याद आती है जिसको मैं जिंदगी से अपने खत्म कर चुका हूँ, है ना। जो भी आप शायरी जैसी लिखनी है लिख दो, लेकिन ये सब गाने आते हैं फिर बातें याद आती हैं, फिर लगता है यार what the fuck. भाई कमाल यार, कमाल भाई, मैं सारी तारीफें कर चुका हूँ, मेरे पास तारीफ करने के लिए आप कोई अल्फाज नहीं बचे हैं, है ना। बट भाई hats off, hats off to the talent, hats off. और क्या गाना है यार, क्या गाना है यार, माँ कसम भाई, ये गाना तो यार, काश ये गाना बहुत फैले। कितने व्यूज हैं इसके? 5-6 लाख, 6 लाख व्यूज अभी जब मैं देख रहा हूँ इसके, बहुत अच्छा, good number, very good number यार। 21,000 सब्सक्राइबर से 6 लाख व्यूज, बहुत बढ़िया है। I really wish कि इनको उतनी वो मिले, रिस्पेक्ट मिले और इतनी आई बॉल्स और इतने ईयर्स मिले जितने ये डिजर्व करते हैं। इतनी यंग एज में ऐसा म्यूजिक, भाई म्यूजिक अच्छे हाथों में है, मुझे दिख रहा है। एंड दिल तो तोड़ दिया मेरा, एक ही दिल है, ऐसे गाने आके तोड़ते ही रहते हैं, उसको तोड़ते रहते हैं, कांच का एक एक टुकड़ा लेके मेरे दिल के ऐसे गाने तोड़ते ही रहते हैं। ठीक है, मजा आ गया भाई। तुम लोग बताओ नेक्स्ट गाना कौन सा कवर करो, अगर ऐसा कोई और गाना तो प्लीज कमेंट्स में बता दो। इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो करते हो, आईडी का नाम है @afaikyouknow, please follow कर लो। ये चलो बाय, पीस आउट। अकेले बैठ के क्या सोचूं मैं इस गाने को सुनने के बाद, क्या सोचूं मैं यार, इतना कुछ सोचने के लिए दे दिया इस गाने ने मुझे, उफ। लेकिन मैं जा रहा हूँ फिर से ये गाना सुनने, फिर से सुनूंगा। Bye, peace.